अलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश्वर तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Paint में किसी image के चार और border कैसे बनाते हैं बहुत यह असान से steps में समझेंगे तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर यह image हमारे पास है अब अगर इसके चार और हमें border बनाना है तो उसके लिए हमको उपर के ribbon में home tab में जाना है यह रहा home tab इस पर click कर दीजे और यहाँ पर देखिए shapes वाले section में यहाँ पर आपको option मिलता है rectangle का ठीक है यह दिख रहा है rectangle का option इस पर click कर दीजे उसके बाद आपको यहाँ पर outline decide करना है मतलब outline आप कैसी रिखने चाते हैं तो इस drop down पर click करिए और यहाँ से आप solid color ले सकते हैं कोई भी color आप ले सकते हैं उसके बाद आप यहाँ से size भी change कर सकते हैं तो देखिए यह रही size इसके drop down क्लिक करिए और यहाँ से जो merge size आप select कर सकते हैं इसके बाद यह देखिए यह इस तरी की sign आपको दिख रहा होगा यहाँ पर बस कुछ नहीं करना simple यहाँ पर एक्कम corner से यहाँ से इसको पकड़के rectangle यहाँ तक ऐसे drag कर दीजिए यहाँ से drag करके आप इसको छोड़ेंगे यह देखिए border यहाँ पर बनगे इक है